सो गाइस आज जब भी मैं कभी रील्स या शॉर्ट्स देखता हूँ, इसके अंदर किसी लड़की ने किसी लड़के को चीट किया होता है मतलब कि किसी गर्लफ्रेंड ने अपने बॉयफ्रेंड को चीटिंग किया होता है या फिर किसी wife ने अपने हस्बैंड को चीटिंग किया होता है तो फिर देखो आप, फिर देखो भाई जो अपने लोंडे लपाड़े हैं, लड़के हैं, एकदम से सब कुछ हथियार लेकर के कमेंट सेक्शन के अंदर कूद पड़ते हैं।
गाड़ी स्टार्ट कर।
फिर आर वर्ड का इजाद करते हैं, सबके सब एक साथ आर आर आर, भाई सेल भी करते हैं उसके अंदर, आप देखते होंगे सेल भी करते हैं, हाउ मच ये सब करते हैं, फिर गालियों की बौछार करते हैं, फिर बोलते हैं भाई, फिर मोदी जी के आवाज़ में बोलते हैं जी जनरेशन,
ये कैन डू जनरेशन है, कैन डू जनरेशन.
जी भी रोड, ये सब भी इनके डिक्शनरी में आ जाते हैं एकदम से। और फिर कंपेयर करते हैं अपनी मम्मी से, फिर बोलते हैं भाई आजकल की जो लड़कियां हैं हमारी मम्मी जैसी कभी नहीं बन सकती, ये सब की सब बिगड़ चुकी हैं, वेस्टर्न कल्चर का इन्फ्लुएंस है इनके ऊपर, और ये कभी भी हस्बैंड का किया नहीं मानती, मतलब बॉयफ्रेंड का भी नहीं मानती। बट कभी आपने ये सोचा है कि आजकल की लड़की कभी भी कम अपने पापा का कंपैरिजन आजकल के बॉयज़ हैं उनसे कभी नहीं करती, पर हमेशा एक लड़का अपनी मम्मी का कंपैरिजन आजकल की लड़कियों से करता है। बट क्यों क्यों नहीं करती भाई? ये सब जानने के लिए आपको ये पूरा वीडियो देखना पड़ेगा, क्योंकि इसके अंदर कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं ना जो कि आपको हिला देंगे अंदर तक कि भाई क्या है नया, आपको बहुत सरप्राइज करने वाला है। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो।
ये देखते हैं बैठ मजा आएगा। <laughs> ये।
सो गाइस, पहले हम जान लेते हैं कि मिलेनियल और जेन जी जनरेशन क्या होती है। जो 1981 से 1996 में पैदा हुए बच्चों को हम मिलेनियल्स कहते हैं, वहीं 1997 से 2012 तक पैदा हुए बच्चों को हम जेनजीज कहते हैं। मीन्स जो हमारी मम्मी पापा की जनरेशन है वो है मिलेनियल्स, और जो हमारी जनरेशन है वो है जेन जी। सो गाइस, अब स्टार्ट करते हैं कंपेरिजन कि कौन है बेटर। तो भाई पहले हम कंपेरिजन स्टार्ट करते हैं एजुकेशन से, क्योंकि एजुकेशन सबसे बड़ा मेजर फैक्टर है इन दोनों जनरेशन के अंदर गैप का। वही अगर हम लड़कियों की बात करें तो भाई पहले मिलेनियल्स जो हमारी मम्मी की एज की लड़कियों को वहीं इतना एजुकेशन नहीं मिल पाता था, जैसा कि आपको इस चार्ट के अंदर दिखा रहा होगा कि 1981 की जनरेशन की लड़कियों में सिर्फ 40% और 39% ही एजुकेशन था। वहीं अभी की जनरेशन की लड़कियों को देखिए आपकी इस चार्ट के अंदर कि 65% तक इंडिया के अंदर ओवरऑल अच्छी खासी एजुकेशन मिल पा रही है। और भाई जब से अच्छी एजुकेशन मिलना शुरू हुई है गर्ल्स को, देश की पॉपुलेशन भी अब धीरे धीरे कम हो रही है, क्योंकि जहां पहले लड़कियां चार चार बच्चे पैदा करती थी, वहीं अब यह आंकड़ा दो से भी कम पे आ गया है नीचे। और इससे क्या हुआ है कि लड़कियां समझदार होती जा रही है, वो अपने अधिकार जान रही है और वो अपने हस्बैंड को भी फाइनेंशियल तौर पर सपोर्ट कर पा रही है। वो समझती है कि उनकी, उनके हस्बैंड की जिम्मेदारी नहीं है पैसा लाना, उनकी जिम्मेदारी भी थोड़ी बहुत बनती है, वो अपने सपोर्ट करती है। इससे थोड़ा बैलेंस रहता है, लाइफ वर्क बैलेंस रहता है। पर मैं इससे अपने मिलीनियर जनरेशन की गर्ल्स को कभी भी गलत नहीं कहूँगा, क्योंकि उनकी गलती नहीं थी कि उस टाइम एजुकेशन आम बात नहीं थी इंडिया में, वो भी गर्ल्स। पर अब धीरे धीरे सब कुछ हो रहा है, इसलिए आगे लड़कियाँ पढ़ पा रही हैं। यह वाला पहला एजुकेशन का पॉइंट जीतती है जेन जी गर्ल्स की लड़कियाँ।
तो गाइस अब हम बात करते हैं टेक्नोलॉजी के बारे में, क्योंकि जेन जी की लड़कियों ने यहाँ भी बाजी मार ली है। उन्होंने टेक्नोलॉजी को भी अच्छे से समझ लिया है, जिससे कि वो भी अपने देश के आईटी सेक्टरों में भी काम कर रही है और देश के सर्विस सेक्टर में भी काम कर रही है, जिससे वो भी देश में फाइनेंशियल तौर पर सपोर्ट कर पा रही है। वहीं हमारी मिलीनियल्स की जनरेशन को वही बात है, एजुकेशन नहीं मिलेगी तो टेक्नोलॉजी भी अडोप्ट नहीं कर पाएगी, इसलिए ये पॉइंट भी आराम से जेन जी की गर्ल्स की लड़कियाँ जीत जाती है। सो गाइस तीसरा मेजर फैक्टर है फेमिनिज्म। वैसे तो यार इंडिया के अंदर फेमिनिज्म की शुरुआत 1991 के अंदर हुई थी, क्योंकि यार उस टाइम की जनरेशन यानी कि हमारी मम्मी, मम्मी पापा की जनरेशन को इतने पढ़ने का अधिकार नहीं था, राइट टू लाइफ इक्वलिटी नहीं थी और मतलब कि उनको भी पुरुष के बराबर का अधिकार नहीं मिल पा रहा था, इसलिए इसकी शुरुआत हुई थी। और पर उस टाइम की लड़कियों ने इसका सही इस्तेमाल किया, पर धीरे धीरे इस कानून का गलत इस्तेमाल होने लगा, क्योंकि इसके अकॉर्डिंग जो लॉ लड़कियों के लिए भलाई के लिए बनाए गए थे उनका ही उन्होंने गलत फ़ायदा उठाना शुरू कर दिया और जो निर्दोष लड़के थे उनको भी उन्होंने फंसाना शुरू कर दिया और उनके ऊपर फेक केसेस लगा दिए गए, क्योंकि हमारा लॉ तो जानते ही हैं आप कितना ख़राब है, वो लड़कियों की सिर्फ बात मानता है और उसको अप्लाई कर देता था, लड़कों की ज़िंदगी ख़राब हो गई। इससे कि जेन जी की लड़कियों ने इसका बहुत गलत फ़ायदा उठाया, इसलिए यहाँ पर जेन जी की लड़कियाँ हारती हैं और ये पहुँच जाता है मिलीनियर्स गर्ल्स को। सो गाइस चौथा मेजर फैक्टर है कल्चर। इसके लिए मुझे आपको बताने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, क्योंकि अगर आप अपने आसपास देखते होंगे, आप, आप अपनी मम्मी को देखते होंगे और एक तरफ और आप एक तरफ अपनी गर्लफ्रेंड या अपनी वाइफ को देखते होंगे कि उनके अंदर क्या डिफरेंस है। भाई यही डिफरेंस है कि जहाँ हमारी मम्मी की जनरेशन की लड़कियाँ अपने कल्चर को बहुत इंपॉर्टेंस देती थी, वहीं आजकल की लड़कियाँ उसे इतना इंपॉर्टेंस नहीं देती हैं, वो वेस्टर्न कल्चर से ज़्यादा इन्फ्लुएंस हो जाती हैं और वो धीरे धीरे फैमिली वैल्यूज़ को ही भूलती जा रही हैं। उनके लिए फैमिली इतना इंपॉर्टेंस नहीं रखती, समाज की बिना फिक्र किए हुए डिवोर्स आसानी से ले लेती हैं और अपने पति को भी चीट करने से नहीं कतराती हैं। इसलिए साफ डिफरेंस है कि उस टाइम की लड़कियाँ बेहतर थी आजकल की लड़कियों से इस मामले में। सो गाइस ये पॉइंट भी जाता है हमारी मम्मी की जनरेशन की गलत। सो गाइस पांचवा मेजर फैक्टर है रिलेशनशिप स्टेटस।
Oh my God.
वही हम देखते हैं कि हमारी मम्मी की जनरेशन की लड़कियां का कोई भी रिलेशनशिप स्टेटस नहीं होता था, या अगर होता भी था तो वो उनसे शादी कर लेती थी, क्योंकि उस टाइम लॉयल्टी बहुत क्लियर थी, क्योंकि कल्चर को बहुत इंपॉर्टेंस दी जाती थी, समाज की बहुत फिक्र करते थे और उनके अंदर भी डर था कि क्या हो जाएगा। बट आजकल की लड़कियों में वो बिल्कुल डर नहीं है। आजकल आप देखते हैं कि शादी से पहले ही बहुत सारे रिलेशनशिप के अंदर लड़कियाँ हुई रहती हैं और उनके साथ फिजिकल भी हो जाती हैं, के लिए कोई बड़ा काम नहीं है और इसलिए वो आजकल की लड़कियाँ इतना फैमिली को वैल्यूज़ नहीं देती हैं, वो अपने बारे में सोचती हैं, इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंट करती रहती हैं, पर इंडिपेंडेंट का मतलब बिल्कुल नहीं जानती है, उनको जिम्मेदारी नहीं लेनी, बस सिर्फ अपने बारे में सोचना रहता है। तो इसलिए ये पॉइंट भी जाता है हमारी मिलीनियर्स गर्ल्स की जनरेशन को। तो दोस्तों ये थे वो पांच पॉइंट जो कि बताते हैं कि कौन है बेहतर।
अभी इसका मतलब ये नहीं है कि जेन जी की लड़कियाँ बिल्कुल ही ख़राब है, कुछ फैक्टर्स में वो आगे हैं, कुछ फैक्टर में हमारी मम्मी पापा की जनरेशन की लड़कियाँ आगे थी और ये फैक्टर आगे बदलते रहेंगे। लड़कियों, आपको लगता हो कि अगर मैंने सिर्फ लड़-, लड़कियों के ऊपर वीडियो बनाई है तो टेंशन मत लीजिए, मैं लड़कों के, लड़कों के ऊपर भी अगला वीडियो बनाने वाला हूँ, उसको भी आप देखिएगा। तो गाइस, पर आपको पता है अभी तक लड़कियाँ हमेशा क्यों कंपेयर करते हैं अपने मम्मी की जनरेशन से? लड़कियाँ कभी नहीं करती, क्योंकि उनको पता है लड़कों का वही काम है। लड़के पहले भी वही एक काम कर रहे थे, कमा रहे थे, जिम्मेदारी निभा रहे थे, और अभी वो एक काम कर रहे हैं, कमा रहे हैं, जिम्मेदारी निभा रहे हैं, क्योंकि लड़कों में ज़्यादा चेंजेस नहीं आए हैं। उनका काम पहले भी कमाना था और अभी भी कमाना ही है, देख लीजिए आप। इसलिए वो कंपेयर नहीं कर सकती, क्योंकि उन्हें पता है लड़के अपना काम कर रहे हैं, पर लड़कियाँ अपना काम नहीं कर रही है। जैसे कि हमारी मम्मी की टाइम की लड़कियाँ करती थी, वो अभी की लड़कियाँ बिल्कुल नहीं कर रही, बिल्कुल मतलब बिल्कुल तो नहीं, मतलब बहुत कम कर रही हैं। इसलिए लड़के उनसे एक्सपेक्टेशन रहते हैं, रखते हैं कि वो उनका ख्याल भी उनकी मम्मी की तरह रखे ऐसे ही। पर लड़कियों को लगता है कि वो मम्मास बॉय है। लड़कियों, आपका ये गलत, मम्मास बॉय कोई नहीं होता, वो सिर्फ प्यार की उम्मीद रखते हैं जैसे कि उनकी मम्मी उनको करती थी। तो गाइस, ये था हमारा आज का वीडियो। तो अगर आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने का शौक है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को शेयर और comment कीजिए। मैं मिलता हूँ आपको फिर से एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। Thank you.